कैफे पर सीएम फ्लाइंग की रेड, पकड़ा गया अवैध हुक्का बार। 900 से 1000 रुपए में पिलाया जा रहा था फ्लेवर हुक्का। गुप्त सूचना के आधार पर सीएम फ्लाइंग ने की छापेमारी। सेंट्रल प्लाजा मॉल में बने कैफे में चल रहा था गोरख धंधा। सिटी गुरुग्राम में हुक्के की आड़ में चल रहे अवैध हुक्का बार का सीएम फ्लाइंग की टीम ने रेड कर भांडाफोड़ कर दिया। बता दें कि कैफे की आड़ में लोगों को फ्लेवर हुक्का पिलाया जा रहा था, जिसकी एवज में उनसे 900 से 1000 रुपए वसूले जाते थे। शिकायत के आधार पर टीम ने फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलकर ये कार्रवाई की। इस मामले में सीएम फ्लाइंग टीम ने सेक्टर-53 थाना पुलिस को शिकायत देकर केस दर्ज कराया है। युवा पीढ़ी को नशे की लत में धकेलने वाले के खिलाफ कार्यवाही। अवैध रूप से हुक्का पिलाने वाले तीन आरोपी गिरफ्तार। दरअसल सीएम फ्लाइंग टीम को सूचना मिली थी कि सेक्टर-53 के सेंट्रल मॉल में बने कैफे में अवैध रूप से हुक्का बार चलाया जा रहा है। जिस सूचना पर सीएम फ्लाइंग की टीम मौके पर छापेमारी की तो जीरो डिग्री जी ट्वेंटी कैफे में ये फ्लेवर हुक्का पिलाया जा रहा था। पुलिस ने जब मौके पर मौजूद कैफे मैनेजर कमल और इमली आउटलेट के मैनेजर प्रभाकर को काबू कर पूछताछ की तो वो इस संबंध में कोई दस्तावेज पेश नहीं कर पाए। पूछताछ के दौरान ज्ञात हुआ कि ये ग्राहकों की डिमांड पर देर रात तक हुक्का बार चलाते हैं और लोगों को 900 से 1000 रुपए में फ्लेवर हुक्का उपलब्ध कराते हैं। टीम ने आरोपियों के कब्जे से कई हुक्के, कई तरह की फ्लेवर तंबाकू व अन्य सामान बरामद किया है। अवैध रूप से हुक्का पिलाकर कर रहे थे मोटी कमाई। हुक्का पिलाने पर एक युवक से वसूलते थे 900 से 1000 रुपए। सीएम फ्लाइंग टीम के अधिकारियों की माने तो जिला उपायुक्त ने जिले में फ्लेवर हुक्का परोसने पर पाबंदी लगाई हुई है, लेकिन इसके बावजूद कैफे संचालक अवैध रूप से लोगों को हुक्के का सेवन करा रही हैं। इस मामले में पुलिस ने सीएम फ्लाइंग टीम द्वारा दी गई लिखित शिकायत पर कार्रवाई करते हुए कैफे के कर्मचारी कमल, प्रभाकर व साजिद को गिरफ्तार करने के बाद मामले की आगामी कार्यवाही शुरू कर दी है। ब्यूरो रिपोर्ट, Hariyana Vardaan, गुरुग्राम।
देश व प्रदेश की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए Hariyana Vardaan चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें।